अमरूद का तो सेवन हर कोई करता है, लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपको अमरूद के पत्तों के फ़ायदों के बारे में बताने वाला हूँ। अगर आप डेली दो अमरूद के पत्तों को सुबह सुबह खाली पेट चबा चबा करके सेवन कर लेते हैं तो आपके शरीर में कई बड़े फ़ायदे आपको मिलना जो वो स्टार्ट हो जाएंगे। आयुर्वेद में तो काफ़ी पुराने टाइम से ही अमरूद के पत्तों का इस्तेमाल होता हुआ आ रहा है कई बीमारियों को ठीक करने के लिए, लेकिन हाल ही फिलहाल में जब साइंटिस्ट ने इस चीज़ के ऊपर रिसर्च किया तो साइंटिस्ट भी ये चीज़ देख करके हैरान थे कि अमरूद के पत्ते का सेवन करने से हमारे शरीर में इतने सारे फ़ायदे भी देखने को मिलते हैं। यानी कि अब साइंस भी मानने लगी है कि अमरूद के पत्तों से कई बीमारियों को ठीक किया जा सकता है। तो चलिए बिना देरी किए फटाफट जानते हैं अमरूद के पत्तों के फ़ायदों के बारे में। तो यहाँ पर जो सबसे पहला बेनिफिट है कि हमारे हार्ट को हेल्दी रखता है। अगर आप चार से पाँच अमरूद के पत्ते को पानी में अच्छी तरीके से उबाल करके काढ़ा या फिर चाय के रूप में सेवन करते हैं तो इससे हमारे बॉडी में जो एलडीएल कोलेस्ट्रॉल लेवल है, जिसको हम बुरा कोलेस्ट्रॉल लेवल के नाम से जानते हैं, और जो ट्राइग्लिसराइड है, इन दोनों के लेवल को कम करने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। इन दोनों लेवल को कम करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये हमारे शरीर में बढ़ता हुआ रहा तो हृदय संबंधित बीमारी होने का खतरा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है और एक काफ़ी ज़्यादा डेंजर सिचुएशन है वो है हार्ट अटैक, तो इसके भी रिस्क को काफ़ी ज़्यादा कम कर देता है। यहाँ पर जो दूसरा बेनिफिट है कि ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। अमरूद के पत्ते डायबिटीज़ पेशेंट के लिए किसी वरदान से कम नहीं है, क्योंकि इसमें फिनोलिक कंपाउंड प्रेजेंट है जो कि ब्लड शुगर के एब्जॉर्प्शन को काफ़ी ज़्यादा कम कर देता है। और साथ ही साथ कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें स्टार्च की मात्रा प्रेजेंट होती है, जैसे कि आलू, और ये जो स्टार्च है ये बाद में जाकर के कॉम्प्लेक्स शुगर में कन्वर्ट हो जाता है। और अमरूद के पत्ते जो हैं इसके भी एब्जॉर्प्शन को ब्लॉक कर देते हैं और हमारे ब्लड में जो भी एक्स्ट्रा शुगर होती है उसको भी कम करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है, जिससे कि ऑटोमेटिकली हमारे बॉडी में जो ब्लड शुगर लेवल है वो धीरे धीरे कम होना स्टार्ट हो जाता है। और यहाँ पर जब साइंटिस्ट ने भी रिसर्च किया था तो तकरीबन बीस लोग थे जिनको टाइप टू डायबिटीज़ था, तो जब उन्होंने अमरूद के पत्तों का चाय बना करके सेवन किया था तो उनके ब्लड में जो शुगर लेवल है वो दस परसेंट से भी ज़्यादा कम हो गया था। तो आप इसी चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अमरूद के पत्ते डायबिटीज़ पेशेंट के लिए कितना ज़्यादा फायदेमंद है। यहाँ पर जो तीसरा बेनिफिट है कि डाइजेशन को भी इंप्रूव करता है। अगर आप डेली सुबह खाली पेट दो पत्ते अमरूद के चबा चबा करके अगर आप सेवन कर लेते हैं तो इससे पेट से जुड़ी समस्याओं में आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा करता है। जैसे कि अगर आपका पेट सही तरीके से साफ नहीं होता, या फिर आपको उल्टी जैसा मन होता है, या फिर आपको गैस एसिडिटी काफ़ी ज़्यादा बनता है, या फिर आपको पेट में हल्का हल्का दर्द होता है, इन सभी समस्याओं में आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा करने वाला है। और स्पेशल फ़ायदा आपको मिलने वाला है वो ये कि डायरिया के केस में ये जो है उसके इंटेंसिटी और ड्यूरेशन को काफ़ी ज़्यादा कम कर देता है। और साथ ही साथ अमरूद के पत्ते में एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी प्रेजेंट होती है जो कि हमारे गट में जो हार्मफुल माइक्रोब्स होते हैं उसको न्यूट्रलाइज कर देता है, जिससे कि डायरिया होने का खतरा काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। यहाँ पर जो फोर्थ बेनिफिट है कि ओरल हाइजीन को भी इंप्रूव करता है। अगर आपके मुंह में छाले हैं या फिर आपको मसूड़ों में सूजन है, आपको खाना खाने में दिक्कत होती है या फिर आपके दांतों में दर्द होता है, तो इस केस में अमरूद के पत्ते आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा कर सकते हैं। आप जो अमरूद के पत्ते को गरारे कर सकते हैं। इसके लिए आप सिंपली डेढ़ गिलास पानी में आप सात से आठ अमरूद के पत्ते जो है वो डाल दीजिए और अच्छी तरीके से आपको इसको उबालना है। जब अच्छी तरीके से उबल जाए तो उसके बाद आप जो है इससे आपको गरारे करने हैं, कुल्ला करना है अच्छी तरीके से, जिससे कि आपको ये जो सारी समस्या हो रही है वो धीरे धीरे ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी।
यहाँ पर जो फिफ्थ बेनिफिट है कि वेट लॉस में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। अगर आप वजन को कम करने के लिए योगा करते हैं या फिर आप एक्सरसाइज कर रहे हैं तो उस केस में आपको कैलोरी को बर्न करना होता है। तो अगर आप वहाँ पर अमरूद के पत्तों का सेवन करते हैं तो इससे ये जो कैलोरी है ये और काफ़ी तेज़ी से बर्न होना स्टार्ट हो जाती है, जिससे कि वजन को कम करने में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। साथ ही साथ मैंने आपको पहले भी बताया कि ये जो है ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। तो वजन को कम करने के लिए हमारे बॉडी का जो शुगर लेवल है उसको भी कंट्रोल करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और यहाँ पर हमारे बॉडी में कुछ ऐसे जीन्स होते हैं जो कि वजन को कम करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करते हैं। तो अमरूद के पत्ते जो है उस केस में भी आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जब मिलती है तो वजन जो है ऑटोमेटिकली हमारे धीरे धीरे कम होना जो है वो स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पर जो सिक्स्थ बेनिफिट है कि स्किन की हेल्थ को भी इंप्रूव करने में काफ़ी ज़्यादा फायदा करता है। बढ़ती उम्र के साथ साथ चेहरे पर रिंकल्स पड़ना जो वो स्टार्ट हो जाते हैं तो उस चीज़ को धीरे धीरे कम करता है। स्किन टोन को इंप्रूव करने में काफ़ी ज़्यादा फायदा करता है। एक्ने, डार्क स्पॉट की समस्या को धीरे धीरे कम करता है और यहाँ तक कि डार्क सर्कल को भी कम करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। तो इसके लिए आप जो है अमरूद के पत्तों का पेस्ट बना करके जो है वो अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि अमरूद के पत्ते में एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी प्रेजेंट होती है जो कि आपको इस केस में काफ़ी ज़्यादा फायदा करता है। तो इसके लिए आप जो है चार से पाँच अमरूद के पत्ते ले लीजिए, उसको आपको पेस्ट बना लेना है और आपको फिर स्किन पर अप्लाई करना है। या फिर आपको मान लीजिए एक्ने की समस्या है तो जहाँ पर आपको सिर्फ प्रॉब्लम है वहीं पर आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद 15 से 20 मिनट तक छोड़ दे, देन आपको नॉर्मल पानी यानी कि सादे पानी से मुंह को धो लेना है और ऐसा आप दिन में दो बारी कर सकते हैं, यानी कि सुबह और शाम को इस तरीके से कर सकते हैं और फिर आपकी ये प्रॉब्लम जो है वो धीरे धीरे ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी। इसके अलावा अमरूद के पत्ते के और भी काफ़ी सारे फ़ायदे हैं जिसके ऊपर साइंटिस्ट अभी रिसर्च कर रहे हैं, लेकिन आयुर्वेद में काफ़ी पुराने टाइम से ही इस चीज़ के ऊपर इस्तेमाल किया जा रहा है। जैसे कि डेंगू फीवर में इस केस में प्लेटलेट काउंट जो है वो कम होना स्टार्ट हो जाता है। तो अगर आप अमरूद के पत्तों का इस्तेमाल करते हैं तो जो प्लेटलेट काउंट है वो धीरे धीरे बढ़ना जो है वो स्टार्ट हो जाता है। तो आप सिंपली इसकी चाय बना करके जो है वो सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको खांसी है तो आप जो है अमरूद के पत्तों को चबा चबा करके सेवन कर सकते हैं, जिससे कि आपकी खांसी जो है वो धीरे धीरे ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी। और यहाँ तक कि अगर आपको किसी भी टाइप की एलर्जी है तो उस केस में भी आप अमरूद के पत्तों का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं कि अमरूद के पत्तों का इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है, किस समय हमें इसका इस्तेमाल करना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए टोटल दो तरीके हैं। जो सबसे पहला तरीका है कि आप जो है सिंपली अमरूद के पत्ते को सुबह सुबह खाली पेट चबा चबा करके सेवन कर सकते हैं। इसके लिए आप जो है दो अमरूद के पत्ते ले लें और उसको चबाने के बाद आपको हल्का सा पानी जो है वो पी लेना है। यहाँ पर जो दूसरा तरीका है कि आप जो है अमरूद के पत्तों की चाय बना करके भी सेवन जो वो कर सकते हैं। उसके लिए आप सिंपली चार से पाँच अमरूद के पत्ते लें, उसको आपको हाथ से अच्छे तरीके से पीस लेना है या फिर जिसमें आप अदरक पीसते हैं उसमें भी आप जो उसको डाल करके अच्छी तरीके से आपको पीस लेना है और उसके बाद आपको एक कप पानी में उसको डाल लेना है और उस पानी को आपको अच्छे तरीके से बॉईल करना है। जब अच्छी तरीके से बॉईल हो जाएगा, जब आधा कप पानी रह जाएगा, उसके बाद आपको इसको छान लेना है और जैसे धीरे धीरे ये ठंडा होना स्टार्ट हो जाए उसके बाद आपको इसमें आधा नींबू जो है वो ऊपर से निचोड़ करके डाल लेना है और एक चम्मच शहद जो है वो भी आपको इसमें डाल लेना है और अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद आप चाय की तरह इसको जो है वो पी सकते हैं।
यहाँ पर आपको एक बात और ध्यान रखनी है कि अगर आपको डायबिटीज़ है, यानी कि अगर आप ब्लड शुगर लेवल को कम करने के लिए इस amrud ke patte की चाय बना करके पी रहे हैं तो उस केस में आपको शहद का इस्तेमाल जो है वो नहीं करना है, क्योंकि शहद में देखिए एक नेचुरल शुगर प्रेजेंट होती है और अगर आप शहद डाल करके पियेंगे तो आपको उतना असर जो है वो देखने को नहीं मिलेगा। तो डायबिटीज़ पेशेंट को बिना शहद के साथ इस amrud ke patte की चाय का सेवन करना है। और यहाँ पर मैं अपने एक्सपीरियंस के साथ बता सकता हूँ, जब मैंने सुबह सुबह खाली पेट इस amrud ke patte की चाय पी थी शहद डाल करके और बिना शहद डाले, तो मुझे टेस्ट में ज़्यादा डिफरेंस जो है वो नज़र देखने को नहीं मिला था। जिसमें शहद डाला था उसमें हल्की सी मिठास आ रही थी और टेस्ट में भी काफ़ी अच्छा लग रहा था, लेकिन जिसमें शहद नहीं डाला था, सिर्फ नींबू डाला हुआ था, उसका भी टेस्ट काफ़ी अच्छा था। ज़्यादा डिफरेंस जो है वो नहीं है, सिर्फ उन्नीस बीस का फ़र्क है। तो कई लोग टेस्ट के चक्कर में ऐसी चीज़ों का सेवन जो है वो नहीं करते हैं, तो आप लोग इस amrud ke patte की चाय बना करके ज़रूर सेवन करें, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। पीने का अगर मैं सही टाइम की बात करूं तो आप जो है सुबह सुबह खाली पेट भी इस चीज़ का सेवन कर सकते हैं, या फिर आप सुबह नाश्ता करने के एक घंटे बाद भी इस चीज़ का सेवन जो है वो कर सकते हैं। सेवन करने से पहले आपको कुछ ज़रूरी बातों के बारे में पता होना चाहिए, कहीं किसी तरीके से आपको ये चीज़ नुकसान ना कर दे। तो अगर आप पहले से ही कोई ट्रीटमेंट ले रहे हैं, डेली बेसिस पर दवाई ले रहे हैं, तो उस केस में आपको अपनी मर्जी से उस टाइम पर amrud के पत्तों का सेवन जो वो नहीं करना है, आपको एक बार अपने doctor से ज़रूर पूछना है। बाकी आप सभी लोग अमरूद का सेवन कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। ये जितने भी मैंने आपको फ़ायदे बताए, ये सारे फ़ायदे आपको मिलना जो वो स्टार्ट हो जाएंगे। उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको ये वाली video कैसी लगी। फिलहाल के लिए आज के इस वीडियो में इतना है। अगर आपको video पसंद आई है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much watching this video. बहुत बहुत धन्यवाद।